नमस्कार हिंदुस्तान और से तंगल में आप सवी का स्वागत है मैं आप लोग के बीच सेमी फाइनल थर्ड का वीडियो लेकर रहा हूँ लणवी रोतास बिहार से आप देख रहे हैं कि सवी घोड़े छूट चुके हैं और अभी आगे चल रहा है मुन्ना सियर्याव का गोड़ा जिस पर सवारी कर रहा है सवार हरे रामयादव दितिये पर है विवेका पहलवान बाढ़ का गोड़ा जिस पर सवारी कर रहा है सवार संभूसी है और तृतिय बिगाड एक काफी संदार स्पीड में जी तेंदर मुखिया जी की घोड़ी चली और पीछे से इसमें लगे रहे सवार अरुन जी सरदार जी बगवा के घोड़े को लेकर और सवार संभूसी ने एक चकर पूरा होते होते सवार हरे राम जी से आगे निकल गए और सवार हरे राम और सवार अरुन यादों में काफी संदार आपको टक कर देखने को मिलेगा जिसमें सवार अरुन की काबिले तारीफ करनी पड़ेगी काफी अच्छा एक बात मैं और बता दू कि 28 फरवरी 2021 को नराहिनपूर अगिया भोजपूर विहार में भुपेंदर सी मुखिया एवं मुके सी अगिया बलाग पर मुख के द्वारा रविदाह जैनती के अउसर पर रेस का एवजन 28 फरवरी 2021 को रखा गया है जिसमें प्रथम आने वाले घोडे को बाइक दितिया अस्थान पाने वाले घोडे को फ्रीज और दितिया अस्थान पाने वाले घोडे को LCD TV से इनाम दिया जाएगा आप सभी लोग इस रेस में जरूर से जरूर पहुंचिए और सेमी फाइनल थर्ड में प्रथम अस्थान प्राप्त किया बाढ़ बिहार का गोड़ा विबेका पहलवान जी का जिस पे सवारी कर रहे हैं थे सवार संभुसी और मैं पता दूँ त अभी नया आया है और प्रथम बार इस रेस में दिती अफ्थान प्राप्त किया और घोड़े का नाम रखा गया है बिहार केशरी बिहार केशरी जब पहले पहलवान लड़ते थे तो एक खिताब दिया जाता था बिहार केशरी का तो वही घोड़े का नाम रखा गया है बि सरदार जी का घोड़ा चला और काबिले तरीफ करनी पड़ेगी सवार अरुन की काफी मेहनत किये घोड़े पे और इसमें अस्थान पराप्त किये और जो लोग अभी हिंदुस्तान और से दंगल यूटूब चैनल से नहीं जुड़ें आप इस चैनल को सस्क्राइब कर लें और बेल बटन के घंटा जरूर दबाएं ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो आप सबसे पहले वीडियो देख पाएं आने वाले रीस्यो की पूरी जनकारी मैं हिंदुस्तान और से दंगल यूटूब चैनल की ओर से देता रहूँगा और ब्रहापूर मेला का सभी लोग आप तैयारी में लग जाएए ब्रहापूर मेला भी बहुत ही पास है आप सभी को हर अपडेट हिंदुस्तान हर से दंगल यूटूब चैनल से मिलता रहेगा आप इस वीडियो को आगे भी सेयर कीजिए मैं फिर मिलता हूं आगे नया वीडियो लेकर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद